कैई चमतकारिक और रहस्यमाई जीव जन्तूओं से समुद्र भरा पड़ा है समुद्र में अनोखे जीव जन्तूओं और अलग-अलग परकार की बनस्पतियां और अन्ने चीजे पाई जाती हैं समुद्र में हो रही तमाम गती विदियों पर नजर रखने वाले जीव बिग्यानी आई दिन समुद्र में रहस्यमाई जीवों की खोज कलते हैं समुद्र में कई जीव पाई जाते हैं जिनको देखने के बाद बैग्यानिक भी हैरत में पड़ जाते हैं अब इस बीच एक ऐसी जीव का जीवासम मिला है जिसके बारे में जानकर आप हैरान हो जाएंगे अमेरिका में बैग्यानिकों ने 13 करोड साल पुराने गर्वबती समुद्री जीव के जीवासम की खोज की है चिली में खोजे गई समुद्री जीव के पेट में कई बच्चे पाए गई हैं इस जीव का नाम इंच थियोसौर है जो डाइनसौर के समय का एक सरीश्रिप है यह सरीश्रिप उस समय समुद्र पर राज कलता था आए जानते हैं समुद्री राक्षस के बारे में अमेरिका के चिली में पहली बार किसी इंच थियोसौर का पूरा जीवासम पाया गया है नचेश्टर विश्व धल लेके सोध कलताओं ने पैटागोनिया में टाइंडल क्लेशियर में इंच थियोसौर के इस जीवासम की ख होजगी है तैरने वाले यह सरी सिरिप डाइनसौर के पहले से धलती पर पाये जाते थे लेकिन करीब 9 करोड साल पहले यह धलती से खतम हो गए थे इसके बिलुप्त होने की बज़े के बारे में कोई जानकारी नहीं है सीड रेगन के नाम से मसूर इंच थियोसौर समुद् 36 साली जीव थे अमेरिका के चली में मादा इंच थियोसौर का जीवासम मिला है जिसके पेट में कई बच्चे मौजूद हैं रिसेर्च टीम में सामिल जीवासम विग्यानी डाक्टर डीन लोमेक्स का कहना है कि चरम बाता बरन में इतने अच्छे से इंच थियोस और संग्रक्षित हैं जो हैरान करने वाला है इस स्थिर्ग लेसेर के अंदर मौजूद चीजे अक्सर बाहर आती रहती हैं लेकिन इसके इंच थियोस और के जीवासम के अंदर का हिस्सा काफी अच्छी स्थिती में हैं सोद कलताओ का कहना है कि चिली में इस स्थान पर इंच थियोस और के साथ खई वैस्क कि सोर और नवजात बच्चों के पूरे जीवासम मिले हैं इसके आधार पर बैग्यानिकों का कहना है कि इस इलाके में इंच्छ थियो सौर का 13 करोड साल पहले राज रहा होगा वलतमान समय में इंच्छ थियो सौर दॉल्फिन की तरह दिखते थे इंच्छ थियो सौर के जीवासम की खोज इसी साल मार्च के अप्रेल में एक अभ्यान के दोरान हुई थी ये Glacier के ऐसे इलाके में है जहां तक जाने के लिए 10 गंटे तक पैदल चलना पड़ता है इंच्थियोस और वैलांगी नियन होटे रीबियन युक की पहली गरवती जीब मिली है जिसकी धलती पर खोज हुई है इस सोद के परमुख मैगलन विस्विध धाले के परफेसर जूडित पारडो पैरज का कहना है कि ये जीवा समचार मीटर लंबा है और इसके घर में बच्चे हैं इससे इसके जीवनकाल में इनको परभावित करने वाली बीमारी के बारे में पता चलेगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक चैनल को सस्क्राइब करें थैंक यू सो वोचिंग वीडियो धन्यवाद